Hello everyone, good morning, welcome back. तो सुबह के बज रहे हैं नौ, साढ़े नौ का टाइम हो रहा है और यहाँ मैं बना रही हूँ आलू के परांठे। तो मुझे लगा चलिए रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। वैसे तो काफ़ी टाइम मेरे चैनल पर है, पर आप लोग बोलते हैं तो जो नए हैं उनके लिए, क्योंकि पिछली वीडियोस ढूंढना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो आलू बॉयल किए थे, उन्हें मैं अच्छे से मैश कर लूँगी। पहले मैंने आलू को ठंडे होने दिया है। गरम गरम आलू में हम कोई भी चीज़ कभी भी नहीं डालें, डालेंगे तो फिर टेस्ट ख़राब हो जाता है परांठों का, ऐसा मैंने नोटिस किया है। तो बस आलू को ठंडा होने दे रूम टेम्परेचर पर, और उसके बाद इसमें मैंने एक प्याज छोटे साइज़ की और दो छोटी छोटी हरी मिर्चें और हरा धनिया और ये लहसुन का पेस्ट है, अदरक नहीं है, खाली लहसुन का पेस्ट है, ये डाल दिया है। और इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिला लेंगे। आप चाहे तो हाथ से भी मिला सकते हैं। तो उससे पहले हम इसमें ऐड कर देते हैं रेगुलर मसाले। नमक डाल दिया है टेस्ट के अकॉर्डिंगली, हल्दी और धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, अजवाइन डालना मैं भूल गई थी, आप अजवाइन भी डालें, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और देगी मिर्च मैंने डाली है इसमें, और गरम मसाला भी आप ऐड कर सकते हैं। आप चाहे अगर नहीं मसाले वगैरह खाते तो आप हल्दी, नमक, अजवाइन डालकर भी एडजस्ट कर सकते हैं। तो नमक भी मैंने डाल दिया है। सारी चीज़ें डालने के बाद हम अच्छे से मिला लेंगे इसे, ताकि ये हर चीज़ आपस में मिल जाए। और आमचूर भी आप डाल सकते हैं अगर आप थोड़ा खट्टा सा पसंद करते हैं। आलू मीठे हो तो आमचूर की ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, पर ये आलू मीठे नहीं है। तो पूरी स्टफिंग हमारी तैयार हो चुकी है, आप देख सकते हैं। तो चलिए अब बनाते हैं हम परांठे। तो स्टफिंग को साइड में रख दिया है, तवा मैंने गैस पे चढ़ा दिया है और यहाँ पर लोई बना लेंगे जैसा आप खाना पसंद करते हो। मुझे तो पर्सनली थोड़ा परांठा जो है थोड़े मोटे मोटे से अच्छे लगते हैं, पतले परांठे मुझे बिल्कुल नहीं अच्छे लगते, वो भी स्टफिंग वाले, चाहे मूली के हो, आलू के हो, गोभी के हो, पनीर के हो, किसी भी चीज़ के स्टफिंग वाले परांठे थोड़े मोटे ही अच्छे लगते हैं। तो उसके अकॉर्डिंगली मैंने लोई ले ली थी और उसे हाथ से बड़ा कर दिया था और उसमें हम स्टफिंग रख देंगे। तो ये देखिए आप थोड़ी ज़्यादा हो गई थी तो स्पून से मैंने निकाल दी है और बस इसे अच्छे से हम ऊपर से बंद कर देंगे। अगर आपका परांठा अच्छे से बंद हो जाएगा तो ये बिल्कुल नहीं फटेगा। तो यहाँ पर ये कॉर्नर से थोड़ा थोड़ा मतलब स्टफिंग जो है वो बाहर को निकल गई थी। बेल लेंगे हम परांठे को। वो क्यों निकले निकली थी मैं आपको बताती हूँ, क्योंकि आटा जो है अभी अभी गुथा था, मतलब आटे को भी थोड़ा रेस्ट चाहिए होता है 20-25 मिनट, उसके बाद परांठे अच्छे बनते हैं, वो भी स्टफिंग वाले। तो इसीलिए इसके कॉर्नर्स एजेस जो हैं ये थोड़े से यहाँ से आलू बाहर निकल गया था। पर इस तरह के परांठे बहुत अच्छे लगते हैं। और आज जो परांठे हैं वो मैं तेल से तल रही हूँ, रिफाइंड ऑयल से। तो हस्बैंड ने कहा है घी वाले उन्हें ज़्यादा पसंद नहीं है और हैवी हो जाते हैं।
तो बस यहाँ पर जब एक तरफ़ से सिक जाए, पलट कर मैंने तेल लगा लिया है और इसके चारों चार मैं तेल को फैला लूँगी अच्छे से, क्योंकि तेल को हमें बहुत अच्छे से पकाना होता है। घी जो है वो ना भी पके तो चलेगा तो तेल कच्चा हम नहीं खा सकते। तो अच्छी तरह से मैंने अलट पलट के परांठे को तेल लगा दिया था और काफ़ी देर पकने दिया था और दबाकर अच्छे से सेक लिया है दोनों तरफ़ से। चम्मच से ही मैं अच्छे से दबा रही हूँ तो बस आप देख सकते हैं दोनों तरफ़ से अच्छे से हम सेक लेंगे ताकि हमारा जो रिफाइंड ऑयल है वो भी अच्छे से कच्चा ना रहे, पक जाए। तो बस ज़्यादा ज़ोर से नहीं प्रेस करेंगे, हल्के हाथों से प्रेस करेंगे और पलट दिया है। तो आप देख सकते हैं इसमें कितनी अच्छी चित्थियाँ आ गई है, ये जो रेड रेड से रहते हैं। और परांठे कई लोग सॉफ्ट पसंद करते हैं, कई लोग करारे से पसंद करते हैं, तो मुझे ऐसे अच्छे लगते हैं करारे से परांठे। तो बस मैं इसीलिए ज़्यादा सेक लेती हूँ। तो बस दूसरा परांठा भी मैंने बेल लिया है। तो ये देखिए आप कितने अच्छे से तैयार हो गया है दोनों तरफ़ से। तो चलिए ये परांठा हम पहले तवे पे डालेंगे और उसके बाद हम जो ये बन चुका है परांठा, इसका एक्सेस ऑयल जो है वो दूसरे परांठे पे लगा देंगे। तो तैयार है, आप लोग भी खा लीजिए। लड़ाई मत करो। हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। तो अभी टाइम हो रहा है साढ़े ग्यारह का। गुड मॉर्निंग तो नहीं, गुड आफ्टरनून होने वाली है। और ब्रेकफास्ट वगैरह हो चुका है, जैसा कि आपको पता है लेट ही होता है, तो ब्रेकफास्ट हो गया है, मतलब काफ़ी टाइम हो गया, आधा घंटा हो गया ब्रेकफास्ट करने के बाद। उसके बाद बैठी थी, थोड़ा फ़ोन चेक कर रही थी, कमेंट्स है, कम्युनिटी पे डाला कि शायद सोच रही हूँ लाइव आऊँ, क्योंकि मेरे पास वीडियो ही नहीं है। एक दो दिन हो गए हैं कोई वीडियो मैंने बनाया ही नहीं, तो कुछ था ही नहीं, समझ ही नहीं आया। और पतिदेव सो गए हैं यहाँ पर, क्योंकि क्योंकि लाइट आ रही है हर जगह, क्योंकि इनकी तबीयत ठीक नहीं है, सर दर्द इनको थोड़ा सा हो रहा है, तो बस उस वजह से ये सो गए। और मैं हूँ यहाँ रूम में, मुझे लगा चलिए सफाई कर लेती हूँ, तो सोफ़ा वगैरह भी मैंने साफ़ किया, बेडशीट वगैरह झाड़ दी और कपड़े धोए। कल इतने सारे कपड़े धोए ना, मैं आपको क्या बताऊँ, बहुत सारे कपड़े कल मैंने धोए हैं, जो मतलब ब्लैंकेट, गद्दे के कवर वगैरह थे ना, और रज़ाई के कवर सिंगल डबल, वो सारे मैंने धो दिए। और परसों भी कपड़े धोए, थोड़ा सा बिज़ी रहते हैं, कल भी वैसे ही हो गया। और फिर कुछ था ही नहीं खास, ना कोई रेसिपी, ना सब्जियाँ मिल रही है, ना कोई और, वही दाल है सिंपल सी। तो मुझे लगा चलिए थोड़ा रेस्ट देते हैं, दो तीन दिन वीडियो नहीं बनाई और इसीलिए मैं सोच रही हूँ आज लाइव आ जाती हूँ। बहुत सारे कमेंट थे वीडियो नहीं आई, वीडियो नहीं आई, तो इसी वजह से वीडियो मैंने बनाई ही नहीं। तो अब यहाँ पर झाड़ू रखा है मैंने, <clears throat> झाड़ू मैं लगाने वाली थी, मुझे लगा चलिए वीडियो भी स्टार्ट कर देती हूँ और <clears throat> मतलब बातचीत कर लेती हूँ, फिर आगे पता नहीं टाइम लगे ना लगे, क्या हो जाए। तो बच्चों के साथ ऐसे ही बिज़ी रहते हैं। और अब मतलब बच्चे भी बिज़ी होने वाले हैं क्योंकि ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट हो गई है। फ़र्स्ट अप्रैल से लिंक आया है, वो अभी हमें डाउनलोड करना है, चेक करना है। मैंने चेक नहीं किया तो बस अब इनको पढ़ाने बिठाना पड़ेगा, होमवर्क वगैरह, बुक्स वगैरह अरेंज कर रहे थे, अगर पुरानी कहीं से मिल जाती ना तो सब लोग वही उसी में लगे हैं। तो अब मैं करूँगी, झाड़ू लगाऊँगी पहले, समेट लिया है मैंने अच्छे तरीके से घर को। अब बर्तन वगैरह कुछ भी नहीं किए, किचन ऐसी ही पड़ी है। परांठे बनाने के बाद गैस साफ़ की थी थोड़ी सी, बाकी छोड़ दिया। तो पहले यहाँ झाड़ू लगा लेती हूँ मैं और यहाँ मैं आपको दिखाती हूँ ना लावण्या ने क्या किया है। ये ना अपनी टेबल चेयर यहाँ लेकर आ गई और यहाँ ये पढ़ा रही है ये बच्चों को। ये देखो ये देखो ये देखो। मतलब ऐसा करती है ना हमेशा और फिर ये यहाँ देखो इसका बैग और इस बैग में भर के रखे थे इसने सारे टॉयज़ और उसके बाद अब यहाँ पर फेंक दिए। और खुद बाहर चली गई मतलब एक जगह फैला देती है, उसके बाद खुद गायब हो जाती खुद अब बैग लेके बाहर चली गई, अब वहाँ मैडम बनी हुई है। तो चलिए फटाफट से पहले मैं ये समेटती हूँ और फिर मैं लाइव आऊँगी आज चार बजे तक देखती हूँ जब मुझे टाइम लगा। टाइम लगना चाहिए, शोर बहुत ज़्यादा होता है, बच्चे ना चुपचाप बैठते ही नहीं हैं तो पहले मैं काम कर लेती हूँ फटाफट से।
तो सबसे पहले ये लावण्या ने जो टॉयज़ फैला रखे हैं, इन्हें मैं उठा लूँगी और हमेशा का काम यही रहता है। आप लोग कहते हैं ना कि आपका घर साफ़ रहता है तो ऐसा नहीं है कि चौबीस घंटे साफ़ रहता है। रखने पे बात है बार बार साफ़ करना पड़ता है। बच्चे गिराते रहते हैं, खाएँगे तो गिरा देंगे और खेलेंगे तो गिरा देंगे। छोटे क्या बड़े सब एक जैसे हैं, दोनों बच्चे एक बराबर है मेरे तो बहुत शरारती है। तो बस यहाँ उसकी डॉल वगैरह जो है उस, उसका ये पैकेट है मतलब ये बॉक्स सा है, इसी में ये डॉल आई थी, ये लावण्या नहीं फेंकने देती है और इसमें अंदर रख देती है, जब खेलती है तब निकाल लेती है। तो बस टॉयज़ को मैंने लगा दिया है, टेबल चेयर को मैं बेटे के पास दे रही हूँ ताकि वो आगे वाले रूम में रख ले और यहाँ ले आती है जहाँ उसका मन करता है। बच्चे ऐसे ही होते हैं ना, तो क्या कर सकते हैं, हम लोग भी शायद ऐसे ही रहे होंगे अपने बचपन में और हम भी अपनी मम्मी को ऐसा ही परेशान करते रहे होंगे। पर अब के बच्चे ज़्यादा शैतान हैं और हम लोगों के पास इतने टॉयज़ वगैरह नहीं होते थे जितने अब के बच्चों को फैसिलिटीज़ है। तो बस यहाँ रूम में झाड़ू लगा दिया है, उसके बाद इस मैट पर लगा दूँगी ये जो हॉल में बिछाई है। तो हस्बैंड कह रहे थे इसे उठा दो, पर मैंने कहा नहीं रहने दो, खाली भी अच्छा नहीं लगता, थोड़ा झाड़ू मारने में दिक्कत होती है, बाकी तो ठीक है। तो यहाँ से भी अच्छे से मैंने इस पर भी ये जो तीली वाला झाड़ू है ना, इसी से लगाना पड़ता है और इसकी ब्रश भी आती है, पर ब्रश से बहुत टाइम लग जाता है। तो बस चलिए पहले मैं झाड़ू लगा लेती हूँ पूरे घर में।
तो झाड़ू लगाने के बाद अब मैं ये कपड़े आपको दिखा रही हूँ, पूरे बेड पर फैले हैं। तो ये दो दिन के धुले हैं और ये पर्दा भी धोया है। मतलब किचन से ये मैंने हटा दिया है क्योंकि किचन में पर्दा नहीं लग पाता है, धुआँ धुआँ हो जाता है तो किचन में मैंने नहीं लगाया है। और फिर ये मैंने धो लिया, पहले लगा दिया था ना, फिर ऐसे ही लटका रहा महीना, डेढ़ महीना, उसके बाद फिर धूल ही खा रहा था तो मैंने कहा उतार देती हूँ। और यहाँ कपड़े वगैरह जो है मैं इन, इसको फ़ोल्ड कर देती हूँ इन सभी को और फिर इनको इनकी जगह पे लगा दूँगी। तो मिलती हूँ आपसे बाद में।
हाँ हेलो एवरीवन, गुड इवनिंग, कैसे हैं आप सब? तो हम पी रहे हैं यहाँ पर चाय और ये रहे पतिदेव। हेलो पतिदेव। <laughs> सिस्टर ने टिकटॉक वीडियोस बनाई है ना, तो वो देख रहे हैं। और अभी गई थी मैं लाइव एक घंटा कुछ मिनट, बहुत अच्छा लगा। और लाइव का ना कुछ अलग ही वो रहता है, तो मुझे टाइम नहीं लग पाता है लाइव आने का। हमेशा सोचती हूँ लाइव आने का, टाइम ही नहीं लग पाता है। कभी शोर होता है, कभी बच्चे होते हैं। ये जो डाली हुई है अभी सारी, फॉलो कर दो ना इसको। तो अभी सिस्टर का फ़ोन आया था, उसने वीडियोस डाली है टिकटॉक पे, तो बहुत अच्छा लगा आज लाइव आके। और बाकी काम से मैं फ्री हूँ। अभी मैंने लंच किया, मतलब दाल चावल थोड़े से खाए मैंने लाइव ख़त्म करने के बाद। और चाय बना, इन्होंने चाय बनाई है, अभी हम चाय पी रहे हैं। लावण्या कार्टून देख रही है और सुजल खेल रहा है बाहर अपने फ्रेंड्स के साथ। खेत खेत गया है ना वो भी, खेतों में गया है वो भी दादी के साथ। तो आप लोग भी पी लीजिए चाय। तो चलिए हम लोग पी लेते हैं पहले चाय, फिर मैं आपसे बात करती हूँ।
तो यहाँ आ गए हैं हस्बैंड अपनी चाय लेकर और टिकटॉक देख रहे हैं हम इनके फ़ोन में, फ़नी वीडियोस कुछ ये मुझे दिखा रहे हैं। तो बहुत अच्छा लगता है शाम की चाय ऐसे साथ में पीना और हँसी मजाक। तो बस ये हँसी मजाक यहीं तक था, इसके आगे तो जो मेरी दुर्दशा हुई मैं वो आपको क्या बताऊँ। मतलब चाय पीने के बाद एकदम से मुझे पेन हो गया और इतना तेज़ पेन हुआ ना, और फिर तो मैं परेशान हो गई थी कि हॉस्पिटल भी जाएं तो क्या करेंगे, मुझे तो डर ही लग रहा था। तो इसके बाद का सारा काम जो है वो हस्बैंड ने किया, वो मैंने आपके साथ कुछ भी नहीं शेयर किया।
हेलो एवरीवन, तो अभी टाइम हो रहा है दस बजकर पाँच मिनट और जब मैंने चाय पी, लाइव ख़त्म किया, उसके बाद चाय पी, खाना भी तभी खाया था। और उसके बाद ना मुझे पेन हो गई, कल से हो रही थी, मतलब कमर दुख रही थी कल से, पर मुझे लगा ठीक हो जाएगी, वैसे ही हो रही होगी कपड़े वगैरह धो के। तो बाद में पता लगा वो स्टोन की पेन थी, वो पहले कमर दर्द होती है ना, बहुत टाइम के बाद हुई, मतलब
हॉस्पिटल से आने के बाद दिसंबर में एक बार हुई थी, जनवरी में नहीं हुई, अब जाकर हुई और बहुत तेज़ राइट साइड वाली किडनी में, दोनों किडनी में स्टोन है, पर राइट साइड लेफ़्ट साइड वाली में नहीं लगी, राइट साइड वाली में बहुत पेन हुई। और अगर तो दोनों जगह लग जाती ना तब तो बैंड बज जाती मेरी। और जैसे ही चाय पी, उसके बाद चाय पीते पीते ही मुझे दर्द हो गई। इन्होंने कह दिया था कि दवाई खा ले, पर मैं, मुझे लगा थोड़ी सी दर्द हो रही है, अभी ज़्यादा नहीं हो रही। फिर बाद में कंट्रोल करनी जब मुश्किल हो गई ना तब दवाई खाई। दवाई खा के सीधी मैं लेट गई, आइज़ आपको लग रही होगी। तो इन्होंने खाना वगैरह इन्होंने ही बनाया, मैं दवाई लेकर लेट गई थी, थोड़ी देर उससे रेस्ट हो जाता है ना। तो इन्होंने खाना बनाया, आलू की सब्ज़ी बनाई और चपातियाँ बनाई, चावल बनाए, सब लोगों ने खा लिया है। ये लोग बैठे हैं बाहर टीवी देखने और मैं यहीं पे खाना खाया अभी। और अभी हैंड वॉश करके तो मुझे लगा चलिए वीडियो का एंड में कर देती हूँ, अब सुबह से शुरू तो किया है। और दो तीन दिन पहले ही हो चुके हैं जो मैंने वीडियो नहीं बनाया है, फिर आप लोग बोलते हैं वीडियो नहीं आया, तो मैंने कहा चलिए अभी तबीयत थोड़ी ठीक है। तो इसकी दर्द ना ऐसे ही होती है, मतलब एकदम से लग जाती है और ठीक हो जाती है फिर, ऐसा नहीं है कि फिर लगी रहेगी। हाँ थोड़ा दर्द सी तो महसूस होती है पेन किलर के बाद, जहाँ ज़ख्म होता है, जैसे राइट साइड में मुझे इतनी पेन हो रही है ना अभी, ऐसा लग रहा है कोई मतलब आरी चला रहा होगा अंदर, इतनी दर्द होती है। पर सुन है अभी, मतलब उतना प्रॉब्लम नहीं हो रही है। तो मैंने कहा चलिए मैं वीडियो का एंड कर देती हूँ। पिछली मैंने एनकोड भी कर रखी है ताकि कल आप तक वो पहुँच जाए। और दवाई मैंने ली नहीं, वो हॉस्पिटल वाली दवाई ख़त्म हो गई थी, उसके बाद वो आयुर्वेदिक दवाई मैं खा रही थी, तो <clears throat> वो डोज़ तो पूरे ले लिए थे। उन्होंने कहा था अब दर्द नहीं होगी, अब पता नहीं कैसे हो गई, शायद कल कपड़े वगैरह धोए, दो तीन दिन से बिज़ी थी उस वजह से हो गई हो, पता ही नहीं लगता है स्टोन का। तो चलिए फिर आज करती हूँ मैं फिर इस छोटे से व्लॉग का यहीं पर एंड। आई होप आपको ये पसंद आया होगा, आधा अधूरा व्लॉग। चलिए जैसा था मैंने आपके साथ शेयर कर दिया। और अब मैं दवाई ले लूँगी, दवाई यहीं रखी है, तो मुझे लगा चलिए पहले थोड़ी सी बात आपसे कर लेती हूँ। तो चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, और जो मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम विज़िट कर रहे हैं वो सब्सक्राइब कर दीजिएगा बेल बटन के साथ। और बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि आपने बताया नहीं, लाइव आएंगी आप, तो मैंने सुबह कम्युनिटी में डाल दिया था वैसे कि मैं शाम के टाइम लाइव आऊँगी। टाइम मैंने इसलिए नहीं बताया क्योंकि हो जाता है कभी कोई आ गया, कुछ भी हो सकता है, फिर आप लोग इंतज़ार में रहते। तो नेक्स्ट टाइम से मैं आपको टाइम बता दूँगी, जिस टाइम लाइव आएंगे ना उस टाइम बता दूँगी। बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं अभी कि हमारे को नहीं बताया, तो चलिए जब नेक्स्ट टाइम मैं टाइम बता दूँगी आप लोगों को। तो चलिए फिर बाय बाय, गुड नाइट।